दस मार्च को जनता किसका विजय तिलक करेगी, नतीजे आने में अभी इंतजार है, लेकिन जिस तरह से जो सर्वे निकलकर सामने आ रहे हैं उसमें बीजेपी पूर्ण बहुमत से सरकार बनाने जा रही है। ABP Ganga और सी वोटर के सर्वे में बीजेपी 244 सीट तक जीतती हुई दिख रही है। हमारे साथ बात करने के लिए राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बीजेपी Baby Rani Maurya जी है। मैम, अब तो चेहरे पर जीत का भाव नजर आने लगा है तमाम बीजेपी नेताओं के, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं अपने उन सब कार्यकर्ताओं को बधाई देती हूँ जिन्होंने दिन रात मेहनत की पार्टी के लिए, चाहे हमारा बूथ का अध्यक्ष हो, चाहे हम राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हों, चाहे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हों, प्रदेश अध्यक्ष हों, हर कोई संगठन का हर व्यक्ति इन चुनावों में लगा और उसका ही ये नतीजा है कि इतना सुखद परिणाम आ रहा है और हम दोबारा से सरकार।
समाजवादी पार्टी कह रही है कि अभी इंतजार करिए, ये एग्जिट पोल है, एग्जैक्ट पोल नहीं है, तो ये सारी चीज़ें दता हो जाएंगी और समाजवादी पार्टी प्रचंड बहुमत से सरकार।
वो तो ये कहते ही रहेंगे और उनके कहने से क्या सब बदल जाएगा? सर, ये जनता ने जो दिया है बीजेपी को इसने या एक जनादेश, उसको क्या वो रोक पाए? अगर इतने सारे टीवी चैनल एक साथ बोल रहे हैं तो क्या सब गलत बोल रहे हैं? वो केवल सही है। ये उनका अपना सोच है, वो उनका अपना मत है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सरकार बना रही है।
आपको क्या लगता है, आप मैम खुद एक मजे हुए राजनीतिज्ञ हैं, किन चीज़ों का एनालिसिस करिए, ऐसे कौन सी चीज़ें रही, ऐसे कौन से फैक्टर्स रहे, मुद्दे रहे जिन जिसका सबसे ज़्यादा फायदा मिला?
देखिए, सबसे बड़ा फ़ायदा तो जो मोदी जी ने महिलाओं के लिए किया, तो महिलाओं के दिल में बैठ गए मोदी जी के। आज तक कोई नहीं सोचता था हमारे लिए, खासकर दलित और पिछड़ी महिलाएं, जो गरीब महिलाएं थीं, वो कहते किसी ने हमारे लिए नहीं सोचा। चाहे उन्होंने शौचालय बनाए उनके लिए, चाहे उनको आवास दिए, और दो साल के कोविड काल में जो उन्हें राशन दिया है उसको वो नहीं भूल पा रही हैं। उनके बच्चे कम से कम रोटी खा के तो सो रहे हैं, भोजन करके तो सो रहे हैं। हर माँ चाहती है कि उसका बच्चा रोए नहीं, वो कैसे भी रात को तो खाना मिलना ही चाहिए।
यानी एक चर्चाएं हैं कि राशन प्लस सुशासन, सुशासन यानी कानून व्यवस्था पर जो कहा जाए अभूतपूर्व परिवर्तन पिछले पाँच सालों में रहा है, तो जनता ने उसको कहीं ना कहीं वोट में कन्वर्ट किया।
ये बिल्कुल सही है कि yogi जी का जो सुशासन था, उन्होंने माफियाओं को, गुंडों को सबको जेल में डाला, और जो महिलाओं के लिए इतने सुरक्षा के इंतजाम, के वो स्कूल जा रही है तो पुलिस है, घर आ रही है तो रास्ते में पुलिस खड़ी है, तो जो सुशासन, खासकर मैं महिलाओं की बात करूंगी, आज महिला दिवस भी है और महिला दिवस पे मैं सभी अपनी महिलाओं को शुभकामनाएं भी दे रही हूँ। लेकिन मोदी जी ने और yogi जी ने जो काम महिलाओं के लिए किया है वो किसी ने नहीं किया और आधी आबादी है महिला, फिफ्टी परसेंट है, तो ये वोट तो
तो यानी महिलाओं में जो सुरक्षा का जो कहा जाए भाव उनके घर किया, उनको लगा कि अब वो पहले से ज़्यादा वो निश्चिंत हैं, बेखौफ हैं, मनचले छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं, इस तरह की ईव टीजिंग नहीं हो रही, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं महिलाओं में मैसेज,
हाँ, महिलाओं में ये भी मैसेज था और उनका घर किचन चल रही थी, इसको भी उन्होंने अप्रिशिएट किया कि मोदी जी ने और yogi जी ने कोविड में हमारे पतियों के पास नौकरी नहीं थी, काम नहीं था, उसके बावजूद भी हमें राशन मिला।
यानी किचन का इंतजाम किया। तो मैम क्या लग रहा है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, एक बहुत बड़ा आप कद्दावर चेहरा है बीजेपी के लिए, तो कुछ पार्टी ने बहुत कुछ सोच रखा हुआ है,
देखिए, अब मुझे मालूम पार्टी पार्टी ने तो मुझे विधानसभा का चुनाव लड़ाया है और मैं चुनाव लड़के जीत रही हूँ, ऐसा मुझे विश्वास है।
बहुत चर्चाएं हैं ये, और अब तो वोटिंग
और आज अंतर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है तो मैं सभी महिलाओं को शुभकामना दे रही हूँ आपके चैनल के माध्यम से, चाहे वो नौकरी कर रही हो, चाहे अपना काम कर रही हो, चाहे अपनी गृहस्थी चला रही हो। आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी।
तो आप सकते हैं बेबी रानी मौर्य जी, आगरा ग्रामीण सीट से बीजेपी उम्मीदवार कॉन्फिडेंट हैं और उनका कहना है कि खासकर जो विनिंग फैक्टर रहने वाला है इस जीत का, वो कहीं ना कहीं महिलाओं यानी आधी आबादी का जो पूरी तरह से कहा जाए बीजेपी के प्रति जो एक तरह से उनका एक तरफा जो वोटिंग रही है, वो एक बहुत बड़ा विनिंग फैक्टर और बहुत कॉन्फिडेंट नजर आ रही है। उनका कहना है कि बीजेपी पूर्ण बहुमत के साथ और पहले से और मजबूत सरकार बीजेपी की बनने जा रही है। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।